जय श्री कृष्णा। हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। उष्णकाल में श्री प्रभु को शीतलता प्रदान करने के लिए हम गुलाब का उपयोग करके विविध सामग्री सिद्ध करके प्रभु को भोग धरते हैं। तो आज हम gulkand mawa burfi बनाना सीखेंगे। इसे बनाने में केवल 10 से 15 मिनट का समय लगता है और ये बहुत ही सुंदर और प्रभु लायक सिद्ध होती है। तो वीडियो को स्किप किए बिना एंड तक अवश्य देखें। सामग्री सिद्ध करने की शुरुआत करते हैं। बर्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में तीन टेबलस्पून घी लेकर उसे लो फ्लेम पर गर्म करें। घी गुनगुना गर्म हो जाए फिर उसमें एक कप यानी कि डेढ़ सौ ग्राम क्रम्बल किया हुआ दूध का फीका मावा, जिसे हम खोवा भी कहते हैं, वो पधराए और खोवा का रंग थोड़ा सुनहरा हो जाए तब तक हम उसे स्पैचुला की मदद से चलाते रहेंगे। खोवा को भुनने में चार से पाँच मिनट का समय लगेगा। ठाकुर जी के लिए जब भी हम सामग्री सिद्ध करें तब दूध का मावा घर पर बनाने का ही आग्रह रखें। मावा बनाने का लिंक ऊपर आई बटन पर दिया है। अब मावा में से घी सेपरेट होने लगे, फिर हम एक कप फ्रेश गुलाब की पत्तियां, जैसे मैंने जल से खासा करके रखा था, वो पधराएंगे। इस तरह से फ्रेश गुलाब का उपयोग करने से उसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। उसे भी दो मिनट के लिए हम भून लेंगे। फिर हम उसमें एक टेबलस्पून घर पर बनाया हुआ गुलकंद पधराएंगे और उसे भी अच्छे से मिला लेंगे। ये गुलकंद मैंने मिश्री का उपयोग करके नेचुरल तरीके से बनाया है। उसका लिंक भी आपको ऊपर आई बटन पर और वीडियो की एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। अगर आपके पास गुलकंद ना हो तो सिर्फ गुलाब की पत्तियों का उपयोग करके भी ये सामग्री कर सकते हैं। फिर उसमें आधा कप हम डेढ़ तार की चाशनी पधराएंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको चाशनी ना पधरानी हो तो आप आधा कप जितनी शक्कर भी पधरा सकते हैं, लेकिन चाशनी पधराने से बर्फ़ी की बाइंडिंग अच्छी आएगी। अब उसे पाँच मिनट तक कुक करेंगे। जब मिश्रण अच्छे से गाढ़ा हो जाए और उसमें से बबल्स निकले, फिर गैस बंद करके उसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए ठंडा होने दें। एक चौकी में मैंने ऑडी इको बैग पेपर बिछा कर रखा है। अगर आपके पास ऐसा पेपर ना हो तो किसी भी चौकी को आप घी से ग्रीस करके भी ले सकते हैं। मिश्रण ठंडा हो जाए फिर उसे चौकी में पधरा कर चम्मच की मदद से इक्वल लेवल में सेट करेंगे और ऊपर से हम समारी हुई फ्रेश गुलाब की पत्तियों से सजावट करेंगे और हल्के हाथों से प्रेस करके चार से पाँच घंटे तक रूम टेम्परेचर पर सेट होने देंगे। बर्फ़ी जम कर सेट हो जाए फिर प्लेट में से हम उसे पेपर के साथ ही बाहर पधराएंगे और चाकू की मदद से उसके चौकोर टूक करेंगे। इस बर्फ़ी में हमने दूध का मावा भून कर लिया है तो इसे चार से पाँच दिन तक रूम टेम्परेचर पर और पंद्रह से बीस दिन तक रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं, लेकिन प्रभु को हमेशा ताज़ी सामग्री भोग धरने का ही आग्रह रखें। इसमें चाशनी का उपयोग किया है, इसलिए बर्फ़ी का टेक्सचर आप देख सकते हो कि कितना परफेक्ट आया है। तो आप भी ये सामग्री प्रभु के लिए अवश्य सिद्ध करें।
अगर आपको ये सामग्री की रीत पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, उसे दूसरे वैष्णवों के साथ शेयर करें और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो ऐसी प्रभुलायक सामग्री एवं सात्विक रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें। Thanks for watching this video.